फंडा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम RBI ASSISTANT मेंस एग्जामिनेशन में जो Gen Awareness के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो डिस्कस करेंगे। तो एक एस्पिरेंट्स द्वारा मुझे क्वेश्चंस भेजे गए हैं, तो ध्यान से देखेंगे इन क्वेश्चंस को, और यदि कोई क्वेश्चन किसी और तरह से पूछा गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता दीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित, आईएलओ से संबंधित पूछा गया कि नए डायरेक्टर जनरल कौन है। इसी तरह से क्वेश्चन शायद पूछा गया है और आंसर इसका गिलबर्ट एफ होंगबो है, ये टोंगो से हैं। तो ये कंट्री भी आप याद रखिएगा, कभी-कभी ऐसे पूछ लेते हैं कि आईएलओ के जो नए डायरेक्टर जनरल बने हैं वो किस कंट्री से हैं, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। वेयर अबाउट्स, इस पुस्तक के ऑथर का नाम पूछा गया, सही आंसर झुम्पा लाहिरी है। The little book of joy ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये जो फोर्टीन्थ दलाई लामा है तेंजिन ग्यात्सो और देशमुंड तुतु, इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। तो, अ, बता दीजिएगा यही वाली बुक है या फिर कोई और बुक पूछी गई है। नेक्स्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF का हेडक्वार्टर्स पूछा गया था, तो अगर कंट्री पूछा गया है तो स्विट्जरलैंड इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखें नीति आयोग का मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, तो इसमें highest level of multi dimensional poverty किस राज्य में दर्ज की गई? सही आंसर बिहार है इसका। नेक्स्ट है एक आपका यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया वर्ल्ड बैंक से संबंधित, तो वर्ल्ड बैंक ने वर्ल्ड का first wild life conservation bond, rhino bond भी जिसे आप कहेंगे, ये इशू किया है। किस लिए? साउथ अफ्रीका में जो इंडेंजर्ड ब्लैक राइनो स्पीसीज हैं उनकी संख्या बढ़ाने के लिए ये 150 मिलियन यूएस डॉलर यहाँ से रेस करने के उद्देश्य से ये बॉन्ड जो है जारी किया गया। नेक्स्ट पूछा गया था आपका लॉरियस वर्ल्ड Sports अवार्ड से संबंधित, तो शायद नीरज चोपड़ा से संबंधित ये पूछा गया था कि कौन नॉमिनेट हुए भारत की ओर से, तो नीरज चोपड़ा जो है थर्ड इंडियन बने जो कि नॉमिनेट हुए थे। इनसे पहले सचिन तेंदुलकर और विनेश फोगाट इसमें जो है नॉमिनेट हो चुके हैं पहले। और यदि हम देखें कि sportsman of the year in the 2022 Laureus world sports award कौन रहे, तो ये मैक्स वर्स्टैपन रहे हैं, जो कि 2021 के फार्मूला वन वर्ल्ड चैंपियन है। बाकी ये लिस्ट आपको शेयर की हुई है। उसके बाद पूछा गया पीवी सिंधु, इन्होंने Swiss open super 300 badminton tournament 2022 जीता है, तो फाइनल में इन्होंने हराया था बुशानन ओंगबान रनफान को। तो ये किस कंट्री की है? तो ये है थाईलैंड की। जब मैंने आपको ये क्वेश्चन बताया था तो मैंने आपसे कहा था कि ये आप जरूर याद रखिएगा कि ये किस कंट्री की है। इस तरह से ही क्वेश्चन पूछते हैं, सीधे सीधा ना पूछकर कंट्री पूछ लेते हैं, या किसको हराया है ये पूछ लेते हैं। कई बार पीवी सिंधु का जो नाम है उसकी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं।
फिर पूछा गया था आपका कि बेस्ट टेब्लो अवार्ड किस मिनिस्ट्री को दिया गया है। यदि हम सेंट्रल मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट की बात करें तो ये दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन को। फिर है richest women as per Forbes कौन है, तो ये फ्रांस की है फ्रैंकोइस बेटनकोर्ट मेयर्स। इंडिया का फर्स्ट ड्रोन स्कूल ये कहाँ पर इनोग्रेट हुआ है, ये ग्वालियर मध्य प्रदेश में इनोग्रेट हुआ। नेक्स्ट है चाइना मैन, ये किस स्पोर्ट से संबंधित है, तो ये क्रिकेट से संबंधित है। आगे देखें कि हाँ यहाँ पर स्टील आएगा कि भारत जो है, जो स्टील का प्रोड्यूसर है भारत की क्या रैंक है, स्टील है यहाँ पर, तो भारत जो है India is the second largest steel producer after China. आगे देखते हैं नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल से एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसकी जो प्रिंसिपल बेंच है वो न्यू दिल्ली में है, बाकी जो इसकी सीटिंग है वो भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में भी है। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि इनमें से कहाँ पर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की जो प्लेस ऑफ सीटिंग है वो नहीं है, तो ये आप याद रखिएगा भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में भी है। बाकी पब्लिक प्रोविडेंट फंड से संबंधित आया था पीपीएफ से कि जो इसमें विड्रॉ कर सकते हैं वो कितने साल बाद कर सकते हैं, तो आप देख सकते हैं PPF account holder is eligible to withdraw his or her money only when the account is there for five years. Next है गवर्नमेंट ने दो जो 220 नए एयरपोर्ट्स बनाने का टारगेट रखा है वो किस साल तक बनाएगा, तो 2025 तक। नेक्स्ट है प्राण, पी आर ए एन, तो इसमें किसी टर्म का मीनिंग पूछा गया था कि उसकी मतलब क्या मतलब है उसका, पी का या फिर ए का, ऐसा कुछ पूछा गया था, तो परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर होता है ये। बाकी पूछा गया था कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स यानी कि रामसर कन्वेंशन, ये जो है कब साइन हुआ, तो 1971 में ये साइन हुआ था। और रामसर क्या है, ये ईरान का एक टाउन है। ऑबिकस, इसमें पूछा गया था ये क्वेश्चन, तो इसकी फुल फॉर्म होती है order books inventories and capacity utilisation survey, शायद यू की फुल फॉर्म यहाँ पर पूछी गई थी, ऐसा कुछ था। तो ये देख सकते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से संबंधित है OBICUS survey on the manufacturing sector for quarter one twenty twenty one twenty two. आगे देखें किस सिंगर को पद्मश्री से सम्मानित किया गया, तो सोनू निगम को किया गया। मधुमलाई नेशनल पार्क तमिलनाडु में है। एशिया लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन ये कहाँ पर है आपका, श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर। पूछ लेते हैं किन किस माउंटेन्स के फुट हिल्स में है, तो जबरवन माउंटेन्स की फुट हिल्स में है ये। नेक्स्ट पूछा गया था, शायद यही क्वेश्चन था कि नेशनल पेंशन सिस्टम दिवस कब मनाया गया, पेंशन रेगुलेटरी जो पी एफ आर डी है उसके द्वारा, तो एक अक्टूबर को मनाया गया है। Hurun global under forty self made millionaires 2022, इसमें यूएस से टॉप पोजीशन पर है, पहले नंबर पर यहाँ से हैं जो सेल्फ मेड बिलियनियर्स हैं, फिर चाइना है, फिर यूके है, भारत है फोर्थ रैंक पर, और मार्क जुकरबर्ग ने इस लिस्ट को टॉप किया है।
नेक्स्ट देखें तो ये देखिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी मीटिंग का जो मिनट्स होते हैं उससे संबंधित पूछा गया। इसको माइन्यूट नहीं बोलेंगे आप, मिनट्स ही बोलते हैं इसको। तो देखिए ये कब जारी किया जाता है ये पूछा था टाइम पीरियड। तो यहाँ पर देखते हैं according to section 45 Z L of the Reserve Bank of India Act 1934, the Reserve Bank shall publish on the 14th day after every meeting of the Monetary Policy Committee the, the minutes of the proceedings of the meeting. देखिए जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो, जो मीटिंग हुई है उसमें क्या प्रोसीडिंग्स रही है ना, क्या क्या हुआ है, तो वो जो है फोर्टीन्थ डे के बाद, उस मीटिंग के फोर्टीन डे के बाद उसको पब्लिश करेगा। ऐसा कहता है सेक्शन 45 Z L of RBI act 1934। तो इससे भी क्वेश्चन पूछा गया था। फिर उसके बाद पूछा गया था कि जो वन, जो वन हॉर्न राइनोसोरस हैं ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाए जाते हैं। तो देखिए यदि हम ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की वेबसाइट पर देखें तो यहाँ पर लिखा है today more than 645 one horn rhinos live in Nepal, the highest number recorded in the country so far, है ना। और यहाँ पर अगर तुम देखें प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि India is home to largest number of greater one horn rhinoceros. तो सबसे ज़्यादा जो राइनोस हैं, वन हॉर्न राइनोस हैं, ये भारत में हैं, ये आप कह सकते हैं। ठीक है, ये भारत द्वारा ही बताया गया है कि इंडिया में सबसे ज़्यादा ग्रेटर वन हॉर्न राइनोसोरस हैं। तो आपने कितने अटैम्प्ट किए और कितने आपके सही हैं ये आप ज़रूर बताइएगा। और Current Affairs हमारे PDF जो पढ़ के गए हैं बिल्कुल करके आए होंगे अच्छे से। क्वेश्चन ऐसे थे कि आपने जहाँ से भी पढ़े होंगे वो आपके मैच हुए होंगे। ठीक है, मेहनत आपकी है, अच्छे से पढ़े होंगे तो आपने बिल्कुल उन्हें करके आए होंगे। साथ ही ये देखिए दादा साहब फाल्के अवार्ड से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। बेस्ट फिल्म शेरशाह है, film of the year Pushpa है, तो शायद शेरशाह पूछी गई थी बेस्ट फिल्म। ये जो कार्ड्स हैं ना ये मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कराए हुए हैं, आप इनको देख लीजिए। टेलीग्राम चैनल है हमारा Current Affairs Funda नाम से, उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इस तरह की इमेजेस मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूँ जो लास्ट टाइम मैं आपको, अ, जो है, अ, रिवीजन करने में काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं। ऐसे ही बाफ्ता अवार्ड से संबंधित मैंने आपको शेयर किए थे, ऐसे ही ऑस्कर से संबंधित मैंने आपके साथ ये इमेज शेयर की थी। तो हमारे जो चैनल है Current Affairs Funda, इसको आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही आपको बता दें, आप Current Affairs Funda ऐप को गूगल प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के ही प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। तो यदि आप PDF कोर्स हमारा बाय करना चाहते हैं तो या तो आप हमारे Current Affairs Funda ऐप से बाय कर सकते हैं या फिर इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिएगा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर हम आपके साथ इंपॉर्टेंट MCQs डिस्कस करते रहते हैं और जो भी लेटेस्ट न्यूज़ या फिर नोटिफिकेशन आता है, एडवर्टीजमेंट आता है जॉब से संबंधित, वो भी हम आपके साथ यहाँ पर शेयर करते रहते हैं। यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें और ज़रूर बताइएगा आपने कितने अटैम्प्ट किए, कितने सही हैं आपके। Thank you guys.